कॉंग्रिस संसद जयराम रमेश ने शनिवार को नए संसद भवन को मोदी मल्टिप्लेक्स करार दिया उन्होंने यहां तक कह दिया कि 2024 में जब सत्ता बदलेगी तो संसद भवन की नई इमारत का बहतर इस्तमाल किया जाएगा कॉंग्रिस नेता के इस बयान पर बीजेपी हमलावर हो गई है बीजेपी अध्यक्ष जेपी नडदा ने कहा कि कॉंग्रिस के निमनतम स्तर के मुकाबले भी ये बेहदी खराब मानसिक्ता को दिखाता है उन्होंने इसे भारतियों का अपमान करार दिया बीजेपी अध्यक्ष नडदा ने सोशल मीडिया प्लाटफर्म एक्स पर लिखा कॉंग्रिस पार्टी के निमनतन स्तैंडर्ड के हिसाब से भी ये दैनिय या कहे खराब मानसिक्ता है 140 करोड भारतियों की आकानशाओं के अपमान के अलावा और कुछ नहीं है यह पहला मौका नहीं है जब कॉंग्रेस संसद विरोधी हुई है उन्होंने 1975 में भी ऐसा करने की कोशिश की और इसमें वह बुरी तरफ पेल हो गया है नड़ा के अलावा केंद्रिय मंत्री गिरीराज सिंग ने भी जैरां के इस बयान पर नाराजगी जताई केंद्रिय मंत्री गिरीराज सिंग ने कहा कि मेरी मांग है कि पूरे भारत में राजवन्सियों के गड़ों का मुल्यांकन करने की जरूरत है सब्दर गंज रोड कॉ तुरंत भारत सरकार को सौपने के साथ होनी चाहिए ऐसा इस बात को ध्यान में रखते हुए होना चाहिए सभी प्रधान मंत्रियों को अब PM संग्राले में जगा दी गई है दरसल सब्धरगंज रोड पूर्व प्रधान मंत्री इंदिरा गांधी का निवास्तान है जहां पर मोधी मल्टिप्लेक्स या मोधी मैरियट कहा जाना चाहिए चार दिनों के भीतर ही मैंने दोनों सदनों के भीतर बात्चित को खत्म होते हुए देखा है अगर वास्तुकला सच्छमुच लोक्तंत्रों को मार सकती है तो संविधान को दोबारा लिखे बिना ही प्रधान मंत संसद्भवन का एक गौरफ था दोनों सदनों सेंट्रिल हॉल और गलियारों के बीच चलना आसान था उन्होंने आगे का कि शायद 2024 में सत्ता परिवर्दन के बाद नए संसद्भवन का बहतर इस्तमाल किया जा सकेगा